कि मित्रों नमस्कार आप देख रहे हैं धन्रश प्रतिका का यूटूब चैनल दस तक्ट मीडिया मैं बिनों शुक्ल आपको सुना रहा हूं बाबा नीम करोरी की अद्भुत कथाएं अद्भुत कथाओं की सरंखिला में आपको हम लिये चलते हैं फूर चर्च लेंड लाल मकान दादा का या बाबा का निवास बाबा ने कहता है यह मकान तो मेरा है न वहीं वहाँ पर एक वक्त हैं सक्सेना जी और सक्सेना जी ने एक अपना संस्मन लिखा है कि वो जब नैनी लींताल में क्रश्नकपूर में थे एक दिन तो एक डांडी उतर डांडी बोलते अपने पाल्की बोलते हों पाल्की में पहले बिदा हुआ कर थे जब शादी होती थी तो लड़की की बिदा पालकी महुआ करती थी पिच्चरों में आज भी देखने प Свक्षक ई Calling जा रहे तब उन्हें सखना साप को दर्सन हो गया है प्रडाम कर लिया प्रडाम करने के बाद उस समय वह इंटर की परिच्छा दे रहे थे और इंटर की परिच्छा के समय थुड़ा सा दबाव होता है उन्हें किसी विक्ति से यह चर्चा की कि इस तरह से हमें एक बाबजी जा रहे ने थे और भू नियुम करोरी बाले बताए गये उनके दर्सन हुए उस बिक्ति ने बताया कि बिना इच्छा की दर्सन ही Jud Hill हो गह तो अमारानचे कोई न में प्राव है इसलिए तौने में दर्सन हूए बहुत अच्छी बात है कि सर्थ किंशन होने ढहें बड़ी बात है बहुत तस्वीर ठेल गए बात आई गई हुई सक्सेना साब बीएस्सी करने कानपुर आते हैं और उन्हें ये पता चलता है कि बाबा नीम करोरी कानपुर में भी आते हैं अब कानपुर में कहां आते हैं किनके हां रुपते हैं ये कुछ अता पता नहीं है पढ़ाई कर रहे हैं सक्सेना और शात्र जीवन है पता लगाते रहते हैं कि बाबा कब आएंगे किस के हाँ आएंगे कभी-कभी ऐसा होता है कि पता करिया कि इनके हाँ आते हैं तो उनके आ गए उन्हीं साहब अभी चले गए थुड़ा समय हुआ है उनको ऐसी लगन लग गई कि जिनके दर्सन मुझे अनायास हुए अचानक हुए अब हमें उनके पुरे रसन करने हैं फिर उनके किसी भक्त से पता चलता है कि महराजी कार्थिक पूमा को लाल मर्द पांडे जी के हाँ आते हैं उन्होंने का कि फिर तो ठीक है समय भी पता है और उनमासी देखेंगे एक दिन उन्होंने सोचा कि कैसे भी महराजी अन्ने दिनों में भी कहीं आए पर दर्सन हो जाए उनकी पुकार शायद सुन ले और उन्हें यह ऐसास हुआ कि महराजी आए हुए हैं और लाल मर्द के यहां पहुंच जाते हैं और देखते क्या हैं कि महराजी भहाँ पर बिराजमान है भीड लगी हुई है जब भहाँ पर भीड लगी हुई है उसमें दर्सन किये लाल मर्द सक्सेना को बताया कि यह लड़का कई बार आता है और बहुत बार पूचके गया है महराजी नहीं कहा कि अच्छा एक सेवा कर तूँ जा तू गंगा पार चला जा और वहां से एक सादू है ऐसा ऐसा वहां होगा पेड़ होगा पेड़ के नीचे जोपड़ी होगी जोपड़ी के आसपास बहुत बैठे होंगे भीड़ वहां पर होगी तो उनके पास जा और कहना तो जेब बाबा नीम करोरी ने बलाया है सक्सेना साब को सेवा का आफसर मिल गया सक्सेना साब एक दम प्रफुलित हो गए और सोच रहे हैं कि न जाने किस जन्म का हमें पूर्णे मिल गया सक्सेना जी जाते हैं गंगा पार और बहां जैसी सितिरों ने बताई थी महराजी ने वैसा ही पेड़ के नीचे एक सादू बैटे हुए हैं भीड लगी हुई है लोग अपनी समस्याइं बता रहे हैं वो उनको समधान कर रहे हैं किसी को धूनी दे रहे हैं किसी को मिट्ट कि आशिरवाद देते हैं उस भीड को चीर के महराजी के संदेश बहाग के रूप में सक्सेना साथ पहुंशते हैं और उनसे कहते हैं कि तुम्हें बाबा जी ने बुलाया है साथुने का ठीक है अभी चलते हैं उन्हों का बाइज जल्दी अपनी बात बताओ और हम महराजी ने बुलाया है साथुन ने बात सुनी और वो चल दिए जैसे वह चले हैं उनके पीछे बीड चलने लगी है वह नाव पर बैठे कुछ लोग उस नाव पर बैठ गए है किसी की की नाव करी की चलसे क्bia को वा बताता है और और सादूजी उनकीका समयरान करते नगा तुपार नावपर बी जारी रहती है गंगा पार करके मराजी के अलफपरवाश्ट प्रावासस्थान पर करू8 पांडे के हां आ जाते हैं सादू माराजी को पड़ाम करते हैं और बैट जाते हैं माराजी कहते हैं कि भाई हमारे सरीर में भहुत तीड़ा हो रही है तू देख ठीक कर देश को सादू ध्यान लगाता है और ध्यान लगाने के बाद आखें कोलता है कहता माराजी आपके सरीर में कहीं कोई पीडा नहीं हो रही है आप हमको गलत बता रहे हैं माराजी सोचते हैं कि हम ने तो से का सहनी पीडा हो रही है पूरे सरीर में और यह करा कि हमाई सरीर में कोई कष्ट नहीं है माराजी ने उससे कहा कि बिल्कुल सही कह रहे हो तुम लेकिन तुम ये बात ये बताओ कि दर्द की बात तो कोई डाक्टर भी नहीं बता सकता कि किनके कहां दर्द हो रहा है कियसे हो रहा है ये तो मरी जी बताता कि यहां दर्द हो रहा है तुमने कैसे जान लिया कि हमें हमे पीड़ा नहीं हो रही, सादू कुछ बता नहीं पाता है, सादू के वल एक बात कहता है, कि हमें पता नहीं साब, हम तो हमाएं दिमाग में आ जाता है, ध्यान लगाता हूं तो, और बस बसी के दहार्प करता हूं, महराजी ने कहा, कि जो सिद्ध सक्तियां हैं, उसके भ्रम् तुम भगवान को भूल गए हो भगवान का भी इसमर्द रखिएगा सिद्ध सक्तियां तभी तुमारे पास रहेंगी अनिता की सिद्धी में कुछ नहीं हो पाएगा और जिस तरह से तुम इनका पूरी तरह सद्पियोग नहीं कर रहे हो यानि लगवक दुर्पियोग कर रह सादों की आखों से आशू बहने लगते हैं महराजी मुस्कराते कहते कि रो मत तुझे हमने सही समय जगा दिया है जो सक्तियां है उनका सद्पियोग करो और इसुर को मत भूल जाओ अगर राम को भूल जाओगे तो कहीं कुछ नहीं हो रहेगा सादों वहां से विदा होता है वहां से भी भीड़ उसके पीशे जाती है लेकर अब सादों वहराज चुप चाप नाव पर बैठके गंगा पार कर जाते हैं मित्रों सेक्सेना जी का यह अनभव उन्होंने लिखा और मैंने आपको सुनाया एक निवेदन के साथ मैं अपनी कोई शक्ति है दैविय है प्रसाशनिक है धन है बल है उसका दुर्प्योग मत कीजिएगा सद्प्योग कीजिएगा लाम राम वीडियो पसंद आये तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब परें और बेल आइकन दवाना बिलकुल नभूलें ताकि हमारे अपडेट वीडियो आपको मिलते रहें